ये कहानी एक क्रियेचर की है जो बहुत ही खतरनाक है वो छोटा सा लेकिन इतना कुनकार है कि लोगों को बेरैमी सी मार दीता है तो फिल्म के शुरुआत होती है एक आदमी डंकन को दिखा दीती है जो सड़क पर बिलकुल अकीला था किसी चीज से डर कर भाग रहा था भाग भागती वो अपनी घर पहुंचा दर्वाजी को लॉट करके अपनी वाइफ को कहता है कि जाओ फोरण छुप जाओ जल्दी से इससे पहले वो अंदर आ जाए अब पहले पहले तो उसकी वाइफ मना कर दीती है क्योंकि उससे कुछ भी समझ नहीं आती कि डंकन क्या कह रहा यह तो दिखाया नहीं जाता लेकिन यहां से सेंशिफ्टों कर आ जाता है कुछ घंटे पहले जहां डंकन और उसकी वाइफ एक हॉस्पिटल में थी और यहां डंकन का अल्ट्रासांड हो रहा था लेकिन अल्ट्रासांड करती हुए निर्स काफी कंफ्योस्ट हैरान लग तो उसे कुछ पी समझ नहीं आती तो डॉक्टरों नहीं कहता है कि ज्यादा बड़ा मसला नहीं है हम आपका इलाज करेंगी अगले दिन डंकन अपनी ऑफिस गया पता चिला कि वह एक अकाउंटेंट की जॉब करता है लेकिन अब उसका बोस उसे इस जॉब से हटाकर हुम डंकन काफी परिशान रह जाता है क्योंकि उससे समझ नहीं आ रही थी कि मैं इस जॉब को कैसे लेकर चलूँगा साथ ही यहां उसकी मुलाकात एक आदमी से हुई जो उसका नया को लेक था और अब से डंकन की साथ काम करने वाला था डंकन जब घर आया तो उसकी मॉम की कॉलाई वो कहता है दंकन मुझे तुम्हारी कंपीटर के जूरती जो मैं इस समाल कर रहा था लेकिन घंजी से तुम्हारी बहुत जूरी फाइल उसे डिलीट हो गई है यह सुनकर डंकन काफी परिशान हो गया उसे घुसा भी आ रहा था क्यूंकि वह फाइल डंकन पिछ अपनी दवाई लेकर सो जाती है इसलिए वो डंकन की कोई अवास नहीं सुन पाती जो इस दुरान बहुत जरा ही चिलाने लगता है अचानक वो गिर गया विहोश हो जाता है इस दुरान हम ने देखा कि कोई छोटी सी चीज उसके जिसम से निकल कर बाहिर आई जो वहां हर इतना उसकी मोत हो जाती है ऐसे करने की बाद वो चीज वापी सी आकर डंकन के अंदर चेदी जाती है अगली सुबह जाकर डंकन को होश आई वो टीवी में खबरें रीखता है जहां बताया जा रहा था कि उसका वो नया कुली कल राद बड़ी भी रहमी सी मारा गया है यह काफी चौग गया लेकिन इस बात को नजर अंदास करकी वो एक थेरापिस्ट की पास किया अपना इलाज करवानी थेरापिस्ट उसे हिप्नोटाइस करकी इलाज करने का कहता है जहां डंकन पहली तो मला कर दीता है लेकिन थेरापिस्ट की पार बार कहनी पर वो मान गया औ यहां पहली बार हम उसे देख पाते हैं जो अजीब सा गंदा सा क्रियेचर था, बहुत ड्राउना, खतरनाक लग रहा था, उसे देखकर थेरापिस्ट के भी होश उडगे, काफी चांग चाता है, उसे लग रहा था कि ये मुझे कोई लुफसान पहुंचा देगा, इसलिए एक डंडा लेकर क्रियेचर पर हमला तेने की कोशिश करता है, लेकिन वो खुनखार क्रियेचर अपने ड्राउना सा मुझे कोल कर तेरापिस्ट पर धारनी लगा, और यहां हम उसकी खतरनाक दांटों को भी देख पाती है, जिनसे वो तेरापिस्ट की टांग पर ही काट ल और इस चीज़ का फाइदा उठाकर क्रियेचर खिड़की तोड़कर वहां से बाहर भाग जाता है, अब डंकन काफी कनफ्यूज था, उसकी जहन में कई सारे सवाल थी, जिनका जवाब वो तेरापिस्ट से मांगता है, तब तेरापिस्ट एक किताब निकल कर डंकन को उसने ये भी बताया कि अब वो क्रियेचर तुम्हारे पास जरूर आएगा, तब तुम उससे बात करके उसे शान करना, इस तुरान तुम्हारे और उसके बीच काफी अच्छा बार्ण बन सकता है, यानि तुम दोनों एक दूसरी से दोस्ती कर सकते हो, अब वो डॉक्टर जो डंगन की मौम ने बुलाया था, वो एक लिड़की के साथ होता है, पर जैसे लिड़की यहां से गई, क्रियेचर आकर उस पे भी हमला करके नीचे गिरा दीता है, वो उसके उपर आकर बैठ गया, अपनी दांतों से डॉक्टर की पेट पर हमला करके उसे चीर के रख द काफी अच्छा बरताओ करने लगा, जैसके चूटी बच्चे के साथ करती है, जैसे क्रियेचर को भी काफी अच्छा लगा, और यहां डंकन उसे काफी प्यारा सा नाम भी देता है, जो था माईलो है, और अब क्रिएचर माइलो फिर से डंकन की दिसमें वापीस चला जाता अपने बोस के पास जाकर इस बारे में बताता है तब उसका बोस बिना डरी जवाब देता है कि तुम इसका हल ये करो कि किसी और क्लाइट की अकाउंट से इस अकाउंट की बैंक बैलनस को बराबर कर दो जिससे सारा मामला स्टेटल हो जाएगा ये सुनकर डंकन काफी हरां र रहे हैं मैं ऐसा कैसे करो ये काम तो बिल्कुल गर कानूनी ही उसका बोस कहता है कि तुम बस ऐसा कर दो जड़ा मर सोचो हम सब कुछ हैंडल कर देंगी कुछ दिर बार डंकन की नजर टीवी पर गई जहां खबरें देकर उसकी आंकी खुली की खुली रह दी क्योंकि बताय ऑने हुई वो तेरापिस्ट की पाथ जाकर उसी सारे बात बता दीता है तुम्हारे डैट का होईं तुम उनसे बात करो हो सकता है उनसे तुमMे इस मिशर का कोई हाल में इसलिए वो उनकी जान लेना चाता था जिस पर डंकन कहते है कि नहीं उन्हें प्लीज मत मारना वो मेरे डैड है अगर तुम चाहो तो वापिस मेरी जिसमें चले जाओ पर माईडो नहीं सुनता वो उन्हें मारने जाता है लेकिन टेंकन जैसी तैसी उसी रोकर कियता है कि शान्त हो जाओ, मैं वादा करता हूँ कि आफिस पोच कर तुम्हें खाना जरूर खिनाओंगा, जानता हूँ तुम्हें भूख लगी हो, अगले दिन टेंकन जिब आफिस गया, तो आफिस में चल रहे हैं सारे मसलों को वो प लिफ्ट बंद हो गई, तो टेंकन लिफ्ट में जाए नहीं पाता, सिर्फ माईलो को उस गया था, इसलिए वो काफि खब्रा गया, नीचे जब गया तो लिफ्ट खुलते ही, उसकी हूच उट जाते हैं, क्यूंकि माईलो ने पहले ही, वो उसको बेर्यामी से मार दिया था उसने बोस को भी चील फाड करके रख दिया था, और अब बैठा वो नोच नोच कर भोस को खा रहा था, टेंकन काफि परेशान हो गया, जल्दी से भाग कर अपने घर चाता हैं, उसकी वाइफ भी थी, यहां उसकी वाइफ जब यह बताती है कि मैं प्रेगनेंट हूँ, मा बनने वाली हूँ, तो टेंकन एकदम काफी खोश हो गया, लेकिन वो इस बास से परिशान था कि अगर ये बात माइलो को बता चल गई, तो वो मेरे बच्ची को नुकसान पहुझा देगा, इस डर की बज़े से वो अपने घर को छोड़के चला जाता है, जिहां वो माइलो की साथ अकिला रहने वाला था, ताकि अपनी वाइफ और बच्ची को उसे दूर रख सके, तंकन उसके साथ बच्चों की तरह ही पेश आता है, अपनी साथ लेकर सोता है, खाना भी खिलाने की कोशिश करता है, लेकिन माइलो को कुछ भी पसंद नहीं आता, कुछ दिर की ब पूछी, तो वो कियते हैं, कि मैंने तुम से सिर्फ इतना कहा था, कि मैं तुम से मिलने आऊँगा, मैंने ये नहीं कहा था, कि मैं तुम्हारे सवालों के जवाब दूगा, पर क्यूंके डंकन उसकी साथ हो रहे ही मसलों की वज़र से काफी परेशान हो गया था, इसलिए डैट को उस क्रियेचर माईलों के बरे में मता देता हैं, और ये भी कि मज़र से मुझे पहुँ सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा हैं, अब आप मुझे इसका हल बताए, लेकिन उसकी डैट कुछ नहीं मताती, पर अब अच्छानक की दोनों बाप बेटी, नीच डैट की क्रियेचर को पकड़ के बुरी थरा उस पर हमला कर दीता हैं, वो चाकु से बार बार उस पर वार करने लगा, जिससे डैट का क्रियेचर काफी जखमी हो गया, और इस चीज़ का असर डैट के डैट को भी होने लगता है, यानि कि वो भी काफी तकलीफ में सूस कह अब उदर माईडो जब दूसरे की रीचर को मार रहा था, तो उसकी डैट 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 को कहते हैं, कि तुम्हारी वाइफ मार बनने वानी है ना, डैट ये जानकर मुझे बहुत कुशी होई है, और तुम्हें हमेशा अपनी वाइफ और बच्चे का दिहान रखना चाहिए ये सुनते माईडो को गुसा गया, और वो एकी मिनट से पहले चाकू लेकर वहां से बाग गया, तकि डंकन की वाइफ और उसकी बच्चे को मार सके, जो देखकर सबी काफी परिशान हो गए, तिरापिस्ट डंकन को कहता है, कि तुम्हारी डैट को मैं समा लूँगा, तु और माईडो भी दर्वाजा तोड़कर घर के अंदर आ जाता है, पर यहां डंकन उससे समझाने की कोशिश करता है, कि देखो मिनी वाइफ घर पर नहीं है, तुम यहां से चले जाओ, लेकिन जब उसे बेसमेंट से आवाज आई, तो वो समझ जाता है कि डंकन की वाइफ ब कर लेता है, लेकिन इस चीज़ में वो नकाम रहा, माईडो वाइफ को डराता है, फिर एक दम से ही उस पर हमदा करके नीचे गिरा दीता है, वो उसे कोई नुकसान पहुंचाता है, इससे पहन ही डंकन की वाइफ उसे पकड़ लेती है, लेकिन वो फिर भी उसे काबू कर पर उसकी बच्ची को नुकसान पहुंचाने से पहले ही दर्वाजा तोड़कर डंकन अंदर आ जाता है, पेट पर माईडो वाल करने ही लगा था कि तब डंकन एक दम से आकर उस पर झपड़ पड़ा तोर कर दीता है, और अपनी वाइफ को वहां से बगा दीता है, लेकिन माईडो जो इतना खतरनाक था कि डंकन को भी अपने नाकूनों से जखमें कर दीता है, और उसकी वाइफ का पीछे करते हुए बाहर आ जाता है, जहां बहुत सारे लोग हलांके उसे आग से डराने की कोश्च भी करते हैं, लेकिन वो डरता ही नहीं, उल्टा उन्हें दरान को भी हो रहा था, लेकिन माईडो क्योंकि सब के लिए नुकसान दे था, इसलिए डंकन फिर भी उस पर वार करता है, जिससे उसकी हालत मरने वाली हो गई, और अब डंकन उसकी आखरी पलों में माईडो को गोधन उठा देता है, यहां जोनों ही काफी चस्पाती हो गई, और पहली बार माईडो उसी डैड कहता है, जिसकी बात वो मर गया, तंतन को दुख हुआ, वो अपनी वाइफ की गले से लग कर रोने लगता है, उसे इस बात की भी खुशी थी कि अब सब ठीक हो जाएगा, और मेरी बच्ची को कुछ पिनी होगा, इसलिए अगली ही दिन स उसके पेट में बिल्कुल ऐसा ही एकी रीजर था, यनि कि अब ये सिल्सला नसर डल नसर आगी चलता रहेगा, पहले डंकन की डैड ने इसका सामना किया, फिर डंकन ने और अब उसकी बीड़ी को भी करना पड़ी का, इस फिल्म की कहानी भी यही पर खत्म हो जाती है